वेलकम प्यारे बच्चों, Engineers GateWay के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर मैं Lalit Rathi एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं। आशा और उम्मीद करता हूं कि आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी और इतनी गर्मी के मौसम में आपका स्वास्थ्य भी ठीक होगा। जैसा कि आप जानते हैं, हम यहां पर Engineering Physics सब्जेक्ट को पढ़ रहे हैं और Engineering Physics सब्जेक्ट में हम यहां पर जो सीरीज कर रहे हैं वो है हमारी माधव श्रृंखला। इस श्रृंखला का मेन उद्देश्य ये है कि जो हमारे पेपर में सेक्शन ए आता है उस सेक्शन ए को स्ट्रॉन्ग करना है और साथ के साथ क्योंकि यहाँ पर मैं मिक्स क्वेश्चन प्रीवियस ईयर्स के जो क्वेश्चंस पेपर हैं उसमें आए हुए हैं, तो उससे आपकी जो फिजिक्स है वो धीरे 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 यूनिट वाइज रिकॉल भी होती चली जाएगी। मतलब कहने का ये यहाँ पर मिक्स क्वेश्चन है, लगभग पांचों यूनिट से यहाँ से क्वेश्चन बनता है, क्योंकि जो लास्ट ईयर ही आपका सिलेबस चेंज हुआ था तो उसमें यूनिट नंबर जो फाइव है वो आपकी ऐड हुई थी, तो उसके क्वेश्चंस यहाँ पर कम देखने को मिलेंगे। अदरवाइज सभी यूनिट्स के क्वेश्चंस आपको यहाँ पर हर श्रृंखला में यूनिट वाइज देखने को मिल जाएंगे। तो आज माधव श्रृंखला का हम जो पार्ट नंबर फोर करेंगे, इससे पहले पार्ट तीन हमारे यानी कि भाग तीन हो चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो आप जाकर प्रीवियस वीडियोस देख सकते हैं। और जैसा कि आपको पता है कि प्रत्येक पार्ट में हम ग्यारह क्वेश्चंस लेकर आते हैं, तो यानी कि अगर तीन पार्ट हो चुके हैं तो लगभग हमारे तैंतीस क्वेश्चन यहाँ पर कवर अप हो चुके हैं। तो आप जाकर देखिए, लगभग तीस से पैंतीस मिनट की वीडियो है। अगर आप उसको स्पीड बढ़ाकर भी देखेंगे तो आराम से बीस से पच्चीस मिनट में आप ख़त्म कर सकते हैं। ठीक है, तो यानी कि एक तरीके से जैसे कहते हैं ना, एक बूस्ट बूस्टअप आपके लिए हो जाएगा आप अगर रेगुलरली इन वीडियोस को देखते हैं। तो आज के ग्यारह प्रश्नों का जो शगुन है वो भी हम आपके लिए लेकर आए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। और सबसे पहले आप अपने फ्रेंड्स को, अपने क्लासमेट्स को वीडियो को शेयर कर दीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि यहाँ पर सारी चीज़ें आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराई जाएंगी। कोई भी वीडियो लेक्चर देखने के लिए आपको कोई भी कोर्स परचेज नहीं करना है, कोई भी आपको सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है, सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट है। और साथ ही साथ मैं आपको बता देना चाहता हूं कि जो हमारे यूट्यूब चैनल पर आपको क्या-क्या चीज़ें मिलती हैं, ये चार सब्जेक्ट हमारे यूट्यूब चैनल पर फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिल जाएंगे। Engineering physics, fundamental of electronics engineering, environment and ecology और साथ ही साथ फंडामेंटल ऑफ मैकेनिकल इंजीनियरिंग। फिर उसके बाद आप क्या देखेंगे, हमारे यूट्यूब चैनल पर आप फ्री वीडियो लेक्चर्स देखेंगे। फ्री वीडियो लेक्चर्स के जो पीडीएफ नोट्स होते हैं वो आपको लगभग अस्सी से नब्बे परसेंट आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। मैं अस्सी से नब्बे इसलिए बोल रहा हूँ कि कुछ पीडीएफ नोट्स लेक्चर के वहाँ पर अवेलेबल नहीं हैं। वो कुछ वजह हो गई थी क्योंकि जिस जहाँ पर हम सेव कर रहे थे वो हार्ड डिस्क थोड़ा सा वर्क करना बंद कर दिया था, इस वजह से वो कुछ मिस हो सकते हैं। तो प्लीज़ आप उसमें थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करें। फ्री मॉडल पेपर्स आपको प्रोवाइड किए जाते हैं एग्जाम के टाइम पर। फार्मूला सीट्स आपको प्रोवाइड कराई जाती है।
फ्री वन सूट वीडियोस आपको प्रोवाइड की जाती हैं जब आपके एग्ज़ाम आते हैं। वैसे तो सभी सब्जेक्ट की free one shoot videos available हैं, ठीक है, आप जाकर प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं, हर तरीके की प्लेलिस्ट वहाँ पर बनी हुई है। और जब आपके एग्ज़ाम आते हैं तो बच्चे बहुत डिप्रेशंस में रहते हैं, उनको लगता है कि हमारी तैयारी नहीं हुई है, तो उनको गाइडेंस भी प्रोवाइड यहाँ पर किया जाता है फ्री ऑफ कॉस्ट। और स्पेशल इस बार हमने क्या किया था, engineering physics के हैंड रिटन नोट्स हमने प्रोवाइड कराए थे जो मात्र 49 रुपीज़ में आपको मिल जाएंगे। अगर आपने अभी तक परचेज़ नहीं की हैं तो आप परचेज़ करें। और मैं हर वीडियो में जो जिन बच्चों ने हमारे engineering physics के हैंड रिटन नोट्स परचेज़ किए हैं उनको धन्यवाद देता हूं, क्योंकि उन्होंने बहुत ही सराहना की है उन नोट्स की, क्योंकि वो नोट्स इस लैंग्वेज में बनाए गए हैं कि आप अगर उनको पढ़ेंगे तो भी आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आपने अभी तक नहीं खरीदे तो आप उनको परचेज कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी श्रृंखला। और अपनी आज की श्रृंखला का पहला क्वेश्चन हम यहाँ पर देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या कहता है, what do you mean by acceptance angle. Acceptance angle से आप क्या समझते हैं? तो अगर आप ध्यान से देखें तो एक्सेप्टेंस का मतलब क्या है, एक्सेप्ट करना, और एंगल वो एंगल जिस पर एक्सेप्ट की जा रही हो कोई चीज़, क्योंकि ये आपका ऑप्टिकल फाइबर से रिलेट करता है। तो अगर मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पर डायग्राम के माध्यम से बताना चाहूँ तो ऑप्टिकल फाइबर जो है वो किस ऑपरेशन पर या किस प्रिंसिपल पे वर्क करता है, वो है आपका टीआईआर। और टीआईआर के लिए आपका ऑप्टिकल फाइबर में लाइट का एंटर कराना जरूरी है। और जैसे इस पर लाइट एंटर करेगी तो जिस एंगल पर आपको टीआईआर मिलता है या जिस एंगल में जिस एंगल पर आपकी लाइट ऑप्टिकल फाइबर में एंटर कर जाती है, that's called the acceptance angle, ठीक है। आप लिखेंगे कैसे, the acceptance angle in optics यानी कि fibre optics is the maximum angle at which light can enter a fiber optic cable and still be efficiently transmit. मतलब acceptance angle ऑप्टिकल फाइबर में वो मैक्सिमम एंगल है जिस पर आपकी लाइट एंटर कर जाए एक ऑप्टिकल फाइबर में, जिससे कि आपकी लाइट को ट्रांसमिट किया जा सके। एंड अगर हम देखें तो it's like a sweet spot for the light entering the fibre, यानी कि अगर हम जनरली बोलें कि एक ये बहुत ही स्वादिष्ट, हम स्वीट को बोल देते हैं, यानी कि एक ही बहुत ही इंपॉर्टेंट स्पॉट है ऑप्टिकल फाइबर का जहां से लाइट एंटर करती है। तो आई होप कि acceptance angle क्या होता है ये आपको क्लियर हो गया होगा ऑप्टिकल फाइबर के पॉइंट ऑफ व्यू से। वहीं पर आगे अगर हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what is the origin of the magnetization of magnetic material, यानी कि magnetic materials का ओरिजिन जो है वो कैसे है ये हमें यहाँ पर बताना है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है Magnetism arise from the tiny magnetic moments of electrons in the atoms. मतलब मैग्नेटिज्म जो होता है वो कैसे अराइज होता है? Due to the moment of electrons in the atom and these moments come from the two sources. Generally ये जो मोमेंटम है इलेक्ट्रॉन्स का ये टू सोर्सेज से होगा। जैसे हम इलेक्ट्रॉन स्पिन बोल सकते हैं, इलेक्ट्रॉन का घूमना है वो भी आपका मैग्नेटिज्म को अराइज करता है। और दूसरा है जैसे ऑर्बिट्स मोशन, ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन का मोशन होता है one orbit to another orbit, जैसे जैसे आप उसको एनर्जी प्रोवाइड कराते हैं तो वो भी एक तरीके का आपका मैग्नेटिज्म अराइज करता है। तो ये दो सोर्सेज रहेंगे। तो अगर हम देखें यहाँ पर पहला इलेक्ट्रॉन स्पिन, तो electrons act like a tiny spinning magnets, यानी कि इलेक्ट्रॉन्स जब स्पिन कर रहे हैं तो that means they like as a spinning magnet. और नेक्स्ट है आपका ऑर्बिटल मोशन, ऑर्बिट में जो इलेक्ट्रॉन का मोशन हो रहा है वो भी ओरिजिन है magnetization का इन magnetic material. तो electrons orbiting the nucleus along contributing a weak magnetic fields. In some materials these tiny magnetic moment aligns creating a strong overall magnetic field. यानी कि डिफरेंट डिफरेंट मटेरियल्स में ये जो इसकी स्ट्रेंथ है ये क्या हो सकती है, कम हो सकती है और ज़्यादा हो सकती है। तो ये दो आपके रीजंस हैं, सोर्सेज हैं जो ओरिजिन है magnetization का magnetic materials में। ठीक है, क्लियर हुआ? I hope ये क्वेश्चन आप समझ गए होंगे और अगर क्वेश्चन में आपका पूछा जाता है, रिपीट होता है, तो आप इसको आसानी से लिख सकते हैं। ठीक है, टू मार्क्स में ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि what is the difference between the conduction current and the displacement current. ये क्वेश्चन आपको कई बार देखने को मिलेगा displacement current से रिलेटेड, या तो डायरेक्टली आपसे displacement current पूछ लेगा या displacement current को वो conduction current के साथ कंपेयर करा लेगा, जैसा कि इस क्वेश्चन में पूछा गया है। तो conduction current जनरली क्या होती है? conduction current होती है जैसे कि आपके वायर में जो करंट फ्लो हो रहा है, मतलब फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, जैसे नदी का पानी बह रहा हो, है ना, तो वो आपका conduction current कहलाएगी। डिस्प्लेसमेंट, अगर इस वर्ड को ही आप ब्रेक कर लें, डिसप्लेस, एक प्लेस से दूसरी प्लेस पर जो मूवमेंट हो रहा है इलेक्ट्रॉन्स का, वो आपका displacement current कहलाता है। जैसे कि आपका कैपेसिटर्स की प्लेट होती है, कैपेसिटर की प्लेट पर इधर पॉजिटिव चार्ज क्रिएट हो गया, इधर निगेटिव चार्ज क्रिएट हो गया, तो क्या होगा कि यहाँ से यहाँ तक जो आपका बीच में मटेरियल है इंसुलेटर, फिर भी यहाँ पर ड्यू टू द चार्ज, जो चार्ज यहाँ पर इकट्ठा हो रहे हैं उनकी वजह से यहाँ पर करंट फ्लो होना स्टार्ट हो जाता है, वो displacement current कहलाता है। चलिए देख लेते हैं displacement current को। जैसे कि हवा बहती है, हवा चलती है ना, तो आगे अगर मैं बात करूँ तो conduction current is like a river, जो नदी हमारी है, actually charges like electrons flow through the material, materials के थ्रू वो फ्लो हो रही हैं और वहाँ पर जो उन फ्लो ऑफ चार्जेस से करंट फ्लो हो रहा है वो आपका conduction current कहलाता है। वहीं पर displacement current is like a wind, जो हवा चल रही है, energy move in an electric field, जो एनर्जी का मोमेंटम हो रहा है इलेक्ट्रिक फील्ड में, even without physical charge movement. यहाँ पर फिजिकली चार्जेस का मूवमेंट नहीं हो रहा है, जैसे कि इस वायर में चार्जेस का क्या हो रहा है, फिजिकली मूवमेंट हो रहा है, लेकिन यहाँ पर जो है, यहाँ पर जो ये एनर्जी का मोशन हो रहा है, एनर्जी का मूवमेंट हो रहा है, वो due to the electric field हो रहा है, इलेक्ट्रिक फील्ड की स्ट्रेंथ की वजह से हो रहा है। तो ये आपका displacement current कहलाएगा। आई होप दोनों में आपको डिफरेंस क्लियर हो गया होगा। ठीक है, किसी भी टॉपिक की डिटेल वीडियो देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल पर जाएंगे, वहां पर आप प्लेलिस्ट चेक करेंगे, चाहे आप यूनिट वाइज चेक कर लीजिए, चाहे आप एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट बनी हुई है वो जाकर चेक कर लीजिए, सारी वीडियोस आपको अवेलेबल वहां पर हो जाएंगी। आपको हमारे सिंपल यूट्यूब चैनल पर जाना है, वहां पर प्लेलिस्ट वाला ऑप्शन होता है, उस पर आप क्लिक करेंगे, सारे सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट आपको यूनिट वाइज भी मिल जाएंगी और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो जो इंपॉर्टेंट हैं वो वहाँ पर वो भी प्लेलिस्ट एक सेपरेट बनी हुई है, तो आप जाकर वहाँ पर चेक कर सकते हैं किसी भी क्वेश्चन में अगर आपको प्रॉब्लम आती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Explain effect of temperature on electrical resistivity of the superconducting material. मतलब टेम्परेचर का क्या इफेक्ट पड़ता है इलेक्ट्रिक रेजिस्टिविटी पर, किसके, सुपर कंडक्टर की। तो सुपर कंडक्टर क्या है, एक ऐसा मटेरियल है जिसका टेम्परेचर अगर आप घटाते हैं तो वो एज ए कंडक्टर होता है ना, उससे भी फास्ट काम करना स्टार्ट कर देता है। तो वही इफेक्ट यहाँ पर पूछा गया है कि क्या इफेक्ट पड़ता है टेम्परेचर का। और चूंकि रेजिस्टिविटी की बात की गई है तो जब कंडक्टिविटी बढ़ेगी तो ऑटोमेटिकली रेजिस्टिविटी क्या होगी, डिक्रीज होगी। तो इसको हम देखते हैं कैसे आप इसको लिखेंगे। तो superconductors act like a perfect conductors, जिसमें आपका रेजिस्टेंस कितना होगा, जीरो। यानी कि कंडक्टर क्या होता है, कंडक्टर वो मटेरियल होता है जिसमें इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करती है, इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो होता है, है ना, करंट का फ्लो होता है। तो दैट मीन्स सुपर कंडक्टर एक परफेक्ट कंडक्टर की तरह काम करेगा जब रेजिस्टेंस की वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी, एट वेरी लो टेम्परेचर। उस समय टेम्परेचर कम होना चाहिए। जैसा कि मैंने अभी स्टार्टिंग में आपको बताया कि सुपर कंडक्टर मटेरियल की एक प्रॉपर्टी है, एक ऐसी एबिलिटी है, इसको अगर आप बिलो द क्रिटिकल टेम्परेचर लेकर जाते हैं तो ये एज ए सुपर कंडक्टर बहुत ही हाई स्पीड की तरह करंट का फ्लो कराना स्टार्ट करता है, क्योंकि वहाँ पर रजिस्टिविटी क्या हो जाती है, जीरो हो जाती है। आगे एज टेम्परेचर इंक्रीजेस, अगर हम टेम्परेचर इंक्रीज कर देते हैं तो मटेरियल्स रेजिस्टेंस ऑल्सो इंक्रीज। मतलब जो क्वेश्चन में पूछा गया था वो यहाँ पर अब बताया गया है कि अगर टेम्परेचर आप बढ़ाते हैं तो इलेक्ट्रिकल resistivity जो है किसकी, मटेरियल की, वो भी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। Meaning it losses its super conductivity and behave likes a normal conductor. यानी कि अगर आप उसके टेम्परेचर को बढ़ाते हैं तो रेजिस्टेंस बढ़ेगा, रेजिस्टेंस बढ़ेगा तो it behave like a normal conductor. ठीक है, क्लियर हुआ। तो ये आपका सुपर कंडक्टर पर टेम्परेचर का और उसकी एक प्रॉपर्टी इलेक्ट्रिकल resistivity है, क्या इफेक्ट पड़ता है, आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट इज displacement current. जैसा कि मैंने बताया था कि displacement current का टू मार्क्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है, आपको इसकी डेफिनेशन हंड्रेड परसेंट याद करके जाना ही जाना है। तो जैसा कि अभी हमने डिस्कस किया है displacement current क्या होती है कि इलेक्ट्रिक फील्ड की स्ट्रेंथ की वजह से जो फिजिकली मोमेंटम नहीं हो रहा है तब भी वहां पर करंट फ्लो हो जाता है, वो displacement current कहलाता है। आई होप आपको क्लियर हुआ। Displacement current describe an invisible flow of energy in the changing electric field. मतलब जो प्लेट्स पर इलेक्ट्रिक फील्ड की स्ट्रेंथ चेंज हो रही है, बढ़ रही है, घट रही है, इसकी वजह से जो करंट फ्लो हो रहा है that's called the conduction current, even without actual momentum of the electric charges. यहाँ पर मोमेंटम कुछ नहीं हो रहा है क्योंकि बीच में आपका डाइलेक्ट्रिक मटेरियल मिला होता है। अगर आप कैपेसिटर की बात करें तो, है ना, it likes a wave keeping pace with the electric field variation. मतलब अगर हम इसको बात करें तो एक वेव है जो कीप कर रही है पेस को, अपने पेस को बनाए रखे है due to the electric field variation, और इलेक्ट्रिक फील्ड के वेरिएशन की वजह से। ठीक है, तो ये आपका displacement current हो जाता है। आगे बात कर लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है what is Poynting theorem. Poynting theorem क्या होती है इसके बारे में यहाँ पर पूछा है, तो यहाँ केवल और केवल आपको स्टेटमेंट लिखना है। ठीक है, इसका डेरिवेशन पूरा कंप्लीट टॉपिक ये कराया गया है एक ही वीडियो में, आप जाकर चेक कर सकते हैं। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सेक्शन बी या section C, actually section B जो है वो तो पूरा न्यूमेरिकल पोर्शन ही अब देने लग गई है यूनिवर्सिटी, तो सेक्शन सी में लॉन्ग क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो पॉइंटिंग थ्योरम क्या होती है इसका स्टेटमेंट हम देख लेते हैं। The Poynting theorem describe the flow of energy in an electromagnetic field. मतलब पॉइंटिंग थ्योरम डिस्क्राइब करती है किसको, फ्लो ऑफ एनर्जी को इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर। ठीक है, it tells us the rate at which energy is transfer through a specific area. मतलब कहने का ये है कि एक स्पेसिफिक एरिया से कितनी एनर्जी ट्रांसफर हो रही है या किस रेट से एनर्जी ट्रांसफर हो रही है, that's describe the Poynting theorem considering both the electric and magnetic field. यानी कि चूंकि हमने अभी बताया कि इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड के अंदर के या प्रेजेंस में उसको रिप्रेजेंट कर रही है एनर्जी के ट्रांसफर को, तो दैट मीन्स वो इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक दोनों फील्ड को कंसिडर करेगी। मतलब आप ये कह सकते हैं सिंपल लैंग्वेज में ईएम वेव्स यहाँ से यहाँ पहुँच रही हैं, तो यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में किस रेट से वो एनर्जी का ट्रांसफ़र कर रही हैं या कर पा रही हैं, that's called the Poynting theorem. Imagine it is a formula that calculate the electromagnetic power flow at any point in the space. Imagine करिए कि ये एक फॉर्मूला है जो कैलकुलेट करता है पावर के फ्लो को इन स्पेस किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पर। क्लियर है? आई होप पॉइंटिंग थ्योरम आपको समझ में आ गई होगी। इसका एक फॉर्मूला होता है, अगर आप चाहें तो इस स्टेटमेंट के साथ उस फॉर्मूले को भी लिख सकते हैं। अगर जनरली मैं बात करूं तो power equals to E into H, directly इस तरीके से आप बोल सकते हैं कि पावर का transfer in the form of electric and magnetic field from a specific area to the points in the space, कहीं पर भी आप चेक कर सकते हैं तो किस रेट से एनर्जी का, पावर का फ्लो हो रहा है, वो आपका पॉइंटिंग थ्योरम डिस्क्राइब करता है। ठीक है, चलिए आगे बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। What, uh, write the assumptions of the Planck's hypothesis. Planck hypothesis के क्या-क्या अजम्पशंस हैं वो यहाँ पर इसने पूछे हैं। तो इससे पहले आपने दो लॉज पढ़े, एक तो विन्स लॉ पढ़ा, एक रे लाइन जींस लॉ पढ़ा, जो कि ब्लैक बॉडी के radiation को डिस्क्राइब करने की कोशिश कर रहे थे। लेकिन एक law for the lower wavelength fail हो गया, एक law for the higher wavelength fail हो जाता है। उसके बाद प्लैंक ने अपना लॉ दिया जो कि लोअर वेवलेंथ की लाइट से हायर वेवलेंथ की लाइट तक की जो ब्लैक बॉडी radiation है उसको सिंपली डिस्क्राइब करता है। तो यहाँ पर अजम्पशंस पूछे गए हैं, जैसे कि इनके, अ, जो प्लैंक्स हाइपोथेसिस है उसका मेन अजम्पशंस ये हुआ कि इन्होंने बताया कि जो एनर्जी लेवल होता है वो क्या होता है, क्वांटाइज्ड होता है। मतलब जो एनर्जी का फ्लो हो रहा है लाइट का, वो in the form of the quantization हो रहा है, मतलब पैकेट्स की फॉर्म में हो रहा है जिनको क्वांटा बोल दिया जाता है। ठीक है, और दूसरा क्वांटाइज्ड ऑस्किलेटर्स की फॉर्म में इन्होंने बात कही थी, मतलब जो एटम्स हैं वो एक स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसी के साथ वाइब्रेट करते हैं। ठीक है, तो ये कुछ एजम्पशंस इनके जो लॉ है या इनके आप ये कह सकते हैं कि इन्होंने जो Wien's law और रेलाइंग जींस लॉ को जो फेल हो गए थे पर्टिकुलर वेवलेंथ्स को लेकर, उसको डिस्क्राइब किया है और वहाँ से कुछ रिजल्ट्स निकलते हैं, जैसा कि Poynting hypothesis made two key assumption. First one is the quantized energy level, जो energy can only be emitted और absorb by an atom in the discrete packets called the quanta, not continuously. मतलब एनर्जी जो है वो क्वांटा की फॉर्म में चल रही है, पैकेट्स की फॉर्म में चल रही है, यानी कि डिस्क्रीट फॉर्म में चल रही है, ना कि कंटिन्यूअसली। और क्वांटाइज्ड ऑस्किलेटर्स, यानी कि ऑस्किलेशन जो हो रहा है वो भी क्वांटाइज्ड फॉर्म में है। Atom vibrate at a specific frequency, मतलब जो एटम्स वाइब्रेट कर रहे हैं वो पर्टिकुलर किसी स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसी पर वाइब्रेट कर रहे हैं और these frequencies determine the energy level of the emitted या एब्जॉर्ब क्वांटा। यानी कि ये जो फ्रीक्वेंसीज हैं ये डिस्क्राइब करती हैं एनर्जी लेवल्स किसके, एटम के, जो कि एमिटेड हो या एब्जॉर्ब हो। मतलब कि एनर्जी लेवल उसका यहाँ पर है या यहाँ पर है या यहाँ पर है या यहाँ बिलो पर है, ठीक है। तो ये सब आपका क्वांटाइज ऑस्किलेशन की फॉर्म में है। दैट मीन्स सारा जो है वो कंटिन्यूअसली नहीं हो रहा है, वो आपका डिस्क्रीट फॉर्म में है, जिनको हम क्वांटा बोल देते हैं, ठीक है। तो ये प्लैंक्स के हाइपोथेसिस थे इंपॉर्टेंट दो, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि explain the necessity of the extended sources. अब एक्सटेंडेड सोर्सेज का मतलब क्या है? एक्सटेंड मीन्स क्या होता है? बढ़ाना, फैलाना, है ना। तो मतलब अगर हम, ये क्वेश्चन है आपका इंटरफेरेंस से रिलेटेड, यहाँ पर एक पॉइंट सोर्स ले लेते हैं और इस सोर्स को ही हम थोड़ा सा एक्सटेंड कर देते हैं ऐसे, तो इससे फर्क क्या होगा, यहाँ से जो लाइट निकलेगी ये कम स्प्रेड होगी, इसके स्प्रेडिंग होने की जो चांसेस हैं वो कम है। यहाँ से जो सोर्स से लाइट निकलेगी उसके स्प्रेडिंग होने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है, और जितनी ज़्यादा स्प्रेड होकर लाइट पहुंचेगी उतना ज़्यादा शार्पली आप आगे स्क्रीन पर इंटरफेरेंस पैटर्न देख सकते हैं, ठीक है। तो एक्सटेंडेड सोर्सेज का यही नेसेसिटी है। इसको अगर आप लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, extended sources like a wide slit और a broad wave front are necessary for observable interference pattern, यानी कि इंटरफेरेंस पैटर्न को ऑब्जर्व करने के लिए एक्सटेंडेड सोर्सेज का होना जरूरी है। आगे पॉइंट सोर्सेज जैसे कि light from a single point would, uh, would not produce a clear pattern because the wave would spread out uniformly in all directions, ठीक है, यानी कि यूनिफॉर्मली स्प्रेड हो जाएगी सभी डायरेक्शन में और वहां से आप इंटरफेरेंस पैटर्न को विजुअल नहीं कर सकते, क्लियरली नहीं देख सकते। इसके लिए एक्सटेंड करना पड़ेगा अपने सोर्स को, ठीक है। क्लियर हुआ? तो आई होप आपको पता चला होगा कि एक्सटेंडेड सोर्स की नेसेसिटी क्या है, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं।
What are the Newton rings? Newton rings क्या होती हैं? तो अगर आपने न्यूटन्स रिंग एक्सपेरिमेंट बहुत अच्छे से पढ़ा होगा तो उसमें आपको पता होगा कि न्यूटन्स रिंग्स होती क्या है। एक्चुअल में क्या है, जो इंटरफेरेंस है वो इंटरफेरेंस हो रहा है दो लाइट वेव्स के एक साथ इंटरेक्ट कराने पर, ठीक है। अब यही लाइट्स वेव जब इंटरेक्ट कर रही हैं तो एक पॉइंट ऑफ लोकस पर इंटरेक्ट कर रही हैं, उसके आसपास वहां पर पैटर्न दे रहा है इंटरफेरेंस का। तो इसका मतलब जो इंटरफेरेंस हो रहा है वो कुछ इस तरीके से हो रहा है सर्किल फॉर्म में, ठीक है। और इन सर्किल फॉर्म की वजह से ही आपको ब्राइट और डार्क इस तरीके से मिल रहे हैं जैसे कि रिंग होती है, यानी कि जैसे कि सर्कल होता है। तो इसीलिए इनको न्यूटन्स रिंग बोल दिया जाता है। और ये एक्सपेरिमेंट न्यूटन ने परफॉर्म किया था तो इसलिए इसको न्यूटन्स रिंग नाम दे दिया जाता है। तो आप कैसे इसका आंसर लिखेंगे? Newton rings are a colourful interference pattern caused by the light reflecting between a curved surface and a flat surface in the close contact. मतलब एक आपका प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस होता है जिसका एक जो सिरा होता है वो प्लेन होता है और उसके वो जो रखा होता है वो किसके ऊपर रखा होता है, एक प्लेन ग्लास प्लेट के ऊपर रखा होता है। जब यहाँ पर लाइट आती है, लाइट इस पर गिरती है, रिफ्लेक्ट होती है और आगे जाकर इंटरफेरेंस पैटर्न क्रिएट करती है। तो आपको यहाँ पर पैटर्न जो देखने को मिलता है वो कुछ सर्किल की फॉर्म में मिलता है, रिंग की फॉर्म में मिलता है। इन्हें ही आप न्यूटन्स रिंग बोलते हैं। It appears like a series of concentric circles often seen with a rainbow effect. ठीक है, तो ये आपका न्यूटन्स रिंग कहलाती है। ठीक है, यहाँ पर आपको ब्राइट डार्क ब्राइट डार्क इस तरीके का पैटर्न देखने को मिल जाता है। ठीक है, आई होप आपको ये क्वेश्चन भी क्लियर हुआ होगा। ठीक है, तो चलिए अब अपने सेकंड लास्ट क्वेश्चन पर चलते हैं आज के। Define the dispersive power of the grating. Grating की dispersive पावर क्या है वो यहाँ पर डिस्क्राइब कराई गई है। तो dispersive पावर जनरली क्या है कि आपकी जो दो क्लोजली वेवलेंथ हैं उनको सेपरेट करना ही आपका किसी भी इंस्ट्रूमेंट की, जैसे कि यहाँ पर ग्रेटिंग बोला गया है, उसकी dispersive पावर होती है। जैसे हम बोल देते हैं ना कि हमारी पावर ये है कि हम इस चीज़ को अलग कर सकते हैं, अभी दूध का दूध पानी का पानी कर सकते हैं, तो वैसे ही ग्रेटिंग की वो पावर, वो स्ट्रेंथ कि वो दो क्लोजली वेवलेंथ को सेपरेटली करके बता सके, वो आपका dispersive पावर ऑफ ग्रेटिंग कहलाता है। लिखेंगे कैसे? The dispersive power of a grating refer to its ability to separate light of different wavelengths. मतलब dispersive पावर किसी भी ग्रेटिंग की एक ऐसी एबिलिटी है जो सेपरेट करती है लाइट को जो डिफरेंट वेवलेंथ्स की हैं, और ये वेवलेंथ क्लोजली होती हैं एक दूसरे के। मतलब एक जैसे वेवलेंथ हुई आपकी 720 एंगस्ट्रॉम और दूसरी वेवलेंथ है सेवन थ्री हंड्रेड एंगस्ट्रॉम। तो इन दो क्लोजली जो वेवलेंथ है लाइट की, उनको सेपरेट करने की एबिलिटी ग्रेटिंग की, वो dispersive पावर कहलाती है। It likes a prism strength in spreading the colour. जैसे कि आप इसको बोल सकते हैं कि प्रिज्म की तरह, जब आपकी प्रिज्म पर एक प्रिज्म कुछ इस तरीके से होती है, ठीक है, आपने ट्वेल्थ में बहुत अच्छे से पढ़ी होगी, इस पर जब वाइट लाइट इंसिडेंट होती है तो ये आगे जाती है, आगे जाकर फिर आपको कुछ इस तरीके से पैटर्न यहाँ पर देखने को मिलता है, यानी कि ये आपके जो सेवन कलर इस एक वाइट लाइट में थे उनको सेपरेट कर दिया। यहाँ पर तो ये सेवन कलर एक ही जगह हैं, जैसे ही ये इस प्रिज्म से पास हुए तो आपको यहाँ पर सेवन कलर्स अलग-अलग एंगल पर स्प्रेड होते हुए दिख जाएंगे, और चूंकि कलर अलग-अलग है तो उनकी वेवलेंथ भी अलग-अलग होगी। तो आप इस तरीके से समझ सकते हैं ग्रेटिंग को, ठीक है, और उसकी dispersive पावर को। The higher the power the greater the angle difference between the light of different colours diffracted by the grating. मतलब जितनी ज़्यादा हाई पावर होगी ग्रेटिंग की, उतना ही वो ग्रेट एंगल पर आपके लाइट को जो डिफरेंट डिफरेंट वेवलेंथ्स की हैं, डिफरेंट डिफरेंट कलर्स की हैं, उनको क्या कर पाएगी, डिफ्रैक्ट कर पाएगी, ठीक है। तो ये आपका dispersive पावर हो जाता है, ठीक है, क्लियर हुआ। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। लास्ट क्वेश्चन है, न्यूमेरिकल फॉर्म में पूछा गया है कि find the momentum of a photon having energy one into ten to the power ये माइनस सेवनटीन है, ठीक है, ten to the power minus seventeen joule, ये आपका क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है। तो चलिए आई होप इसको आप बहुत अच्छे से कर पाएंगे, क्योंकि मोमेंटम ही यहाँ पर पूछा गया है, पी की वैल्यू आपसे यहाँ पर पूछी गई है और एनर्जी आपको गिवन है। तो किस तरीके से आप करेंगे? To find the momentum of a photon we can use the relation between the energy, Planck's constant and the wavelength lambda, ठीक है। इसका यूज अगर हम करते हैं तो वो क्या होता है, E equals to H C upon lambda, ठीक है। मतलब अगर हमें मोमेंटम फाइंड आउट करना है तो सबसे पहले हम इस फॉर्मूले का यूज करेंगे E equals to H C upon lambda, और यहाँ से सबसे पहले हम वेवलेंथ फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। चलिए वेवलेंथ फाइंड आउट कर लेते हैं इस फॉर्मूले से। जैसा कि हमने पता है कि E equals to H C upon lambda है, और फिर उसके बाद आप मोमेंटम निकालेंगे, तो इसलिए हमने यहाँ पर वेवलेंथ निकाली है। वो क्या होता है, according to the de Broglie hypothesis P equals to H upon lambda. आपके पास मोमेंटम निकालने के लिए लैम्डा होना चाहिए, लेकिन लैम्डा गिवन नहीं है, केवल एनर्जी गिवन है, तो आप लैम्डा यहाँ से फाइंड आउट कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले लैम्डा फाइंड आउट कर लेते हैं। क्या क्या गिवन है? गिवन है हमें एनर्जी ऑफ द फोटोन, Ten to the power minus seventeen joule. और प्लैंक्स कांस्टेंट हमें पता है सिक्स पॉइंट सिक्स थ्री भी बोल देते हैं यहाँ पर into ten to the power minus thirty four joule second. और speed of light in vacuum हमें पता है टू पॉइंट नाइन नाइन, यानी कि हम इसको three into ten to the power eight लेकर चलते हैं मीटर पर सेकेंड। ठीक है, ये आपका चीज़ें गिवन है या फिर आपको पता है। ठीक है, चलिए अब पहला स्टेप, सबसे पहले हमें क्या फाइंड आउट करना है, हमें फाइंड आउट करना है लैम्डा की वैल्यू। तो to calculate the value of the wavelength E equals to H C upon lambda, यहाँ से लैम्डा अगर आप निकालेंगे तो लैम्डा इधर चला जाएगा और ई अपॉन में आ जाएगा, तो एच सी अपॉन ई, सारी वैल्यूज आप पुट करेंगे, कैलकुलेट करेंगे, then you get the lambda equals to one point nine eight six into ten to the power minus nine metre. ठीक है, क्योंकि यहाँ पर सारी वैल्यूज आपकी joule second, metre per second, joule में रखी गई हैं, तो ये आपका लैम्डा की वैल्यू मीटर में आ जाएगी। क्लियर, आई होप यहाँ पर कोई भी समस्या नहीं होगी, ये आप बहुत ईजी तरीके से निकाल सकते हैं। कैलकुलेशन के लिए आप खुद से ट्राई करेंगे कैलकुलेटर में, हो सकता है यहाँ पर वैल्यू में थोड़ा सा चेंज आपको देखने को मिल सकता है। ठीक है, सेकेंड स्टेप में आप मोमेंटम कैलकुलेट कर लेंगे, जो कि P equals to H upon lambda होता है। लैम्डा की वैल्यू हमने निकाल ली है, P हमें पता है six point six two six into ten to the power minus thirty four joule second होता है। आपने यहाँ पर लैम्डा की वैल्यू रखी one point nine eight six into ten to the power nine minus nine metre, और जब आप इसको कैलकुलेट करेंगे then you get the P equals to three point three three seven into ten to the power minus twenty five K G metre per second. तो ये आपका मोमेंटम की वैल्यू आ जाती है। आई होप टू मार्क्स में इस तरीके का क्वेश्चन आप नहीं छोड़ कर आएंगे, बहुत इजी वे में ये क्वेश्चन पूछा गया है। क्लियर हुआ? चलिए, तो ये आज की श्रृंखला यहाँ पर ख़त्म हो जाती है। Thanks for watching this video. आपको वीडियो कैसा लगा उसके लिए आप अपने महत्वपूर्ण सुझाव कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। कितना हेल्पफुल आपके लिए ये सीरीज़ हो रही है उसकी भी जानकारी आप यहाँ पर दें। देखिए, आपके एग्ज़ाम के समय के लिए बहुत कुछ सोचा हुआ है। अभी आपको हम एक ऐसी श्रृंखला भी प्रोवाइड कराएंगे जिसमें हम दो से तीन लास्ट ईयर के क्वेश्चंस पेपर भी कराएंगे। मतलब किस तरीके के क्वेश्चंस पेपर आए हुए थे, उसमें हम शॉर्ट क्वेश्चंस आपको आंसर के साथ प्रोवाइड कराएंगे, जहां पर लॉन्ग क्वेश्चन कॉन्सेप्चुअल फॉर्म में पूछा गया है। देखेंगे आप जब सेकंड सेमेस्टर का क्वेश्चन पेपर लास्ट ईयर का देखेंगे तो आपको खुद अंदाजा हो जाएगा कि फर्स्ट सेमेस्टर और सेकंड सेमेस्टर के पेपर में कितना डिफरेंस रहता है। तो मैं इसीलिए ये कहना चाह रहा हूँ आपको कि अब अपनी पढ़ाई पर आप लग जाइए, ठीक है, अपनी तैयारी स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि सेकंड सेमेस्टर का पेपर थोड़ा सा हार्ड आता है compare to the semester first. अगर आप फर्स्ट सेमेस्टर के पेपर को एनालाइज करेंगे तो आपको ईजी लगेगा, लेकिन सेकंड सेमेस्टर का थोड़ा सा उससे टिपिकल लेवल किया जाता है, यानी कि वहाँ पर कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आप खुद वहाँ पर सेपरेट कर पाएंगे फर्स्ट सेमेस्टर और सेकंड सेमेस्टर के पेपर को।
साथ ही साथ कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो आपको छोड़ने ही नहीं हैं, तो अगर आप हमारी प्लेलिस्ट पर जाएंगे तो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स की एक श्रृंखला मैंने बनाई हुई है, टू मार्क्स के लिए भी, सेवन मार्क्स के लिए भी, और एक मॉडल पेपर भी लास्ट सेमेस्टर के लिए मैंने प्रोवाइड कराया था, तो वो आप जाकर देख लें। कहीं पे भी कोई समस्या आपको नहीं होगी। एक प्लान के साथ आप अपनी तैयारी करना स्टार्ट कर दें। एक महामैराथन फिजिक्स की अवेलेबल है हमारे ही यूट्यूब चैनल पर, लगभग वो छः घंटे की है। उसमें जो महत्वपूर्ण टॉपिक हो सकते थे उनको मैंने एक ही जगह मर्ज करके वो वीडियो आपको प्रोवाइड कराई है। आप उस वीडियो, वीडियो को देखना स्टार्ट कर दीजिए और एक एक करके अपना जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से उन्हें तैयार करना स्टार्ट कर दीजिए। और इस श्रृंखला को आप कंटिन्यूसली देखते रहिए। गारंटी है टू मार्क्स आपके का जो सेक्शन ए है वो कहीं पर भी नहीं जाएगा, आप एक भी क्वेश्चन वहाँ पर मिस नहीं कर कर आएंगे। ठीक है, तो आप अपने वैल्यूएबल कमेंट्स ज़रूर दें और साथ ही साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स, अपने कलीग्स के साथ शेयर करें, जिससे कि सभी बच्चे लाभ उठा सकें। और वीडियो आप ऐसी जगह कहीं पर भी शेयर ना करें जो इस वीडियो का जिसको लाभ ना मिले। हमें हर जगह वीडियो को शेयर नहीं करना है। आप अपने सबसे अच्छा रहता है कि आप अपने सोशल प्लेटफॉर्म पर वीडियो के लिंक को शेयर कर दें, जिसको अगर ज़रूरत है तो वो जाकर यहाँ से हेल्प ले सकता है। ठीक है, चलिए, कोई भी आपकी प्रॉब्लम है नोट्स से रिलेटेड या फिर वीडियो में किसी भी टॉपिक से रिलेटेड, आप कमेंट बॉक्स में बेहिचक कमेंट कर दीजिए, या फिर आप हमारे नंबर 8273708952 पर व्हाट्सएप मैसेज कर कर भी हमसे जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो कोई भी समस्या है तो आप बेहिचक कमेंट करें, व्हाट्सएप पर मैसेज करें, आपका सॉल्यूशन जरूर प्रोवाइड कराया जाएगा। चलिए मिलते हैं आप इस श्रृंखला के नेक्स्ट पार्ट में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।